दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे makhanlal Chaturvedi जी की एक बड़ी कमाल की कविता पुष्प की अभिलाषा। ये पोएम जो है हिंदी लिटरेचर का पार्ट है, लेकिन ये बहुत ही कमाल की पोएम है, बहुत सारे सिलेबस में इसको शामिल किया गया है। हम लोग इसको लाइन टू लाइन समझने की कोशिश करेंगे कि इसमें makhanlal Chaturvedi जी ने क्या कहा है। चलिए शुरू करते हैं।
ये पोएम जो मैं आज पढ़ाने जा रहा हूँ ये इंडिया की सबसे फेमस पोएम्स में से एक पोएम है दोस्तों, पुष्प की अभिलाषा। और इस कविता को लिखा है भारत के महान कवि माखनलाल चतुर्वेदी जी ने। सबसे पहले तो इस पोएम का जो टाइटल है पुष्प की अभिलाषा, इसका मतलब समझ लेते हैं। इसका मतलब है, पुष्प का मतलब है फूल और अभिलाषा का मतलब है चाहत, फूल की चाहत। यानी एक फूल क्या चाहता है, यानी एक पुष्प क्या चाहता है, पुष्प की क्या चाहत। दोस्तों, इस कविता से एक कहानी जुड़ी हुई है जो मैं आपको बताना चाहूंगा इस कविता को शुरू करने से पहले। दरअसल बात 1921 की है जब भारत में असहयोग आंदोलन चल रहा था, यानी नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। देश के अलग-अलग हिस्सों से आज़ादी की मांग उठ रही थी। एक ऐसी ही आवाज़ हमारे makhanlal Chaturvedi जी ने भी उठाई थी और इसके बदले में अंग्रेजों ने उन्हें क्या दिया? 10 महीने की जेल, बिलासपुर की जेल। उस जेल में रहते दौरान इन्होंने इस कविता की रचना की। यहाँ पे पुष्प कहता है, यानी वो फूल कहता है, चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूंथा जाऊं। यहां पर सुरबाला का मतलब है दोस्तों एक अप्सरा, यानी वो फूल कह रहा है कि मुझे चाह नहीं है कि कोई सुंदर परी जैसी अप्सरा, सुरबाला का है उसको, उसके गहनों में मुझे गूंथा जाए। गूंथने का मतलब होता है फंसाना, गहनों में फंसाना। आपने देखा होगा पुराने टाइम पर गहनों के अंदर फूल फंसाए जाते थे। तो फूल कहता है कि मुझे कोई चाह नहीं है, चाह नहीं प्रेमी माला में बिंद प्यारी को ललचाऊं। दोस्तों यहाँ पर शादी के टाइम पर जो मालाएं पहनाई जाती है ना, उसकी बात की जा रही है। प्रेमी माला उसी को कहा गया है। तो यहाँ पर वो पुष्प यानी फूल कह रहा है कि मुझे कोई चाह नहीं है कि मेरी एक माला बना दी जाए जिसको शादी के वक्त पहनाया जाए। यहाँ पर बिंद प्यारी को ललचाऊं, इस लाइन का मतलब यह है, बिंद का मतलब है बंद कर और ललचाऊं का मतलब मुझे इस चीज़ की कोई लाल, लालसा नहीं है, लालच नहीं है कि मैं प्रेमी माला में बंद कर किसी की शोभा बढ़ाऊं शादी के वक्त। यानी इन दो लाइनों से हमें पता चलता है वो फूल जो है, वो पुष्प जो है, वो ना तो गहनों में, गजरों में गुथना चाहता है, ना ही वो प्रेमी प्रेमिका की शादी का हिस्सा बनना चाहता है। वो आगे क्या बोलता है, चाह नहीं, मुझे चाह नहीं है कि सम्राटों के शव पर हे हरि डाला जाऊं।
हे हरि का मतलब है ऊपर वाले को, ईश्वर को कह रहे हैं कि हे हरि, सम्राटों के शव पर, यानी शव का मतलब है डेड बॉडी पर, सम्राटों की, बहुत बड़े राजाओं की डेड बॉडी पर भी मुझे मत डालना। मुझे इस चीज की चाह नहीं है कि बहुत बड़े सम्राटों की डेड बॉडी पर मुझे डाला जाए। जब वो मर जाए तो फूलों से उनकी डेड बॉडी को, उनके शव को सजाया जाए। इस चीज की कोई चाह नहीं है मुझे। आगे वो फूल क्या बोलता है, आगे वो पुष्प बोलता है, चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़ू भाग्य पर इठलाऊं। ये बड़ी कमाल की लाइन है। ना तो मुझे सम्राटों की डेड बॉडी पर रखना, ना ही प्रेमी माला में गूंथना, ना ही किसी अप्सरा के गहनों में गूंथना, और ना ही मुझे देवों के सिर पर चढ़ाना। देव यहाँ पर हिंदू देवी देवताओं के लिए कहा है, जिनकी पूजा करते वक्त सिर पर हम पुष्प रख देते हैं ना, तो वो पुष्प कह रहा है कि मुझे मत रखना किसी देवी देवता के सिर पर, ताकि मैं अपने भाग्य पर इठलाता फिरूं कि देखो मुझे तो किसी देवता के सिर पर रखा गया है। यहां पर इठलाऊं का मतलब है इतराना, कि मैं अपने आप के घमंड में आ जाऊं कि देखो मुझे देवी देवताओं के सिर पर चढ़ाया गया है। नहीं, यहां पर पुष्प क्या बोलता है, मुझे तोड़ लेना बनमाली। बनमाली कौन? जो गार्डनर होता है ना, गार्डन में जो पुष्पों की देखभाल करता है, उसको बोलते हैं कि ए माली मुझे तोड़ लेना। उस पथ में देना फेंक, पथ का मतलब है रास्ता, उस रास्ते में मुझे फेंक देना तोड़कर। मातृभूमि पर शीश चढ़ाने, जिस पथ जावे वीर अनेक। जो लोग अपने देश के लिए, अपनी मातृभूमि के लिए मरने जाते हैं, अपना सिर कटवाने चले जाते हैं, शीश चढ़ाने का मतलब है सिर कटाने भी चले जाते हैं। वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के दौरान कितने सारे हमारे भारतीय सैनिक ब्रिटिशर्स के लिए लड़ने गए थे, कई लोग तो वहां पर मारे गए। वो फूल पता है क्या बोलता है, मुझे किसी चीज की लालच नहीं है, मुझे कहीं मत चढ़ाना, किसी माला में मत गूंथना, मुझे बस एक काम करना, जहां वो सैनिक मेरे देश के बच्चे जहां पर लड़ने जाते हैं, अपना शीश कटाने चले जाते हैं, उनके रास्ते में फेंक देना, उसी में अपना भाग्य मान लूंगा। यहां पर वो पुष्प कहता है। उम्मीद करता हूं आपको ये पोएम समझ में आई होगी दोस्तों, बड़ी कमाल की पोएम है। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।